अभी क्या है, दही वाली हरी मिर्च की सब्जी का ट्रेंड चल रहा है, लगती भी खाने में टेस्टी है, तो मैं सोची आपके साथ मैं भी शेयर कर देती हूँ दही वाली हरी मिर्च की सब्जी। ये टेस्टी दही वाली हरी मिर्च की सब्जी बनाने के लिए सबसे पहले हरी मिर्च लेंगे। मैं क्या है, हरी मिर्च की सब्जी बनाऊँ या कोई रेसिपी बनाऊँ तो ये छोटी वाली हरी मिर्च नहीं लेती क्योंकि ये स्पाइसी होती है। मैं हमेशा मोटी मिर्च लेती हूँ, ये स्पाइसी भी कम होती है और रेसिपी भी अच्छी बनती है। मिर्च वड़ा बनाने के लिए भी तो ऐसी ही हरी मिर्च काम में लेते हैं ना। इसका पीछे वाला डंठल आप नाइफ से भी कट कर सकते हो और हाथ से भी तोड़ सकते हो। पीछे वाला डंठल तोड़कर इसे छोटी छोटी साइज में कट कर लीजिएगा। और हम तो रहे देसी गांव के, तो मैं मीडियम साइज में ही इसे कट करती हूँ हरी मिर्च को। तड़का लगाने के लिए गैस ऑन करके एक बर्तन में दो टेबल स्पून ऑयल लेंगे। तेल जैसे ही गर्म होगा, काली मिर्च लौंग हो तो उसका पाउडर बनाकर ऐड कीजिएगा। हाफ टी स्पून जीरा, तेज़पत्ता, मीठे नीम के पत्ते, दालचीनी ये भी ऐड कर सकते हो। मेरे पास यहाँ पर सौंफ है तो मैं केवल सौंफ ऐड कर रही हूँ। आप साबुत धनिया भी ऐड कर सकते हो। दस पंद्रह लहसुन की कलियाँ क्रश करके एक अदरक का छोटा सा टुकड़ा लेकर इसे क्रश कर लीजिएगा। आज मेरे पास दाना मेथी नहीं है, अगर आपके पास हो तो इस टाइम आप ज़रूर ऐड कीजिएगा। चार गुना टेस्ट बढ़ा देती है हरी मिर्च का ये दाना मेथी। अब ना हो तो ऐसा नहीं है कि टेस्टी नहीं बनेगी, तो भी टेस्टी बनेगी। लहसुन जैसे ही फ्राई होगा इसमें हरे प्याज डालेंगे। आपके पास हरे प्याज ना हो तो सफ़ेद प्याज, लाल प्याज भी ले सकते हो। सर्दी का मौसम है, अगर हरे प्याज अवेलेबल हो तो वो ही डालिएगा। प्याज जब फ्राई हो जाए तो जो हरी मिर्च अपन ने कट की है वो सारे के सारे डाल लेंगे। मोटी मिर्च लेते हैं ना, वो थोड़ा सा पानी छोड़ती है, तो ऊपर से आप इसमें थोड़ा सा भी पानी मत ऐड कीजिएगा। खटाई के लिए आप इसमें सलाद वाले टमाटर ऐड कर सकते हो, लेमन ऐड कर सकते हो, अमचूर पाउडर ऐड कर सकते हो, दही हो तो दही भी ले सकते हो। हाफ कटोरी फ्रेश दही, खट्टा दही मत लीजिएगा वरना सब्जी खट्टी हो जाएगी। टेस्ट के अकॉर्डिंग सिंपल नमक, हाफ चम्मच टर्मरिक पाउडर। अगर आपकी हरी मिर्च तीखी है तो आपको लाल मिर्च पाउडर बहुत कम क्वांटिटी में ऐड करना है। अगर तीखी ना है तो आप हाफ चम्मच ऐड कर सकते हो। मेरी लाल मिर्च पाउडर भी तीखा नहीं है और हरी मिर्च भी, इसलिए मैं इसमें हाफ चम्मच लाल मिर्च पाउडर ऐड कर रही हूँ।
तीखे का बैलेंस दो चीज़ें करती है, एक तो कोकोनट पाउडर, एक साबुत धनिया पाउडर। दोनों आपके पास अवेलेबल हो तो दोनों ऐड कर सकते हो। मेरे पास अभी कोकोनट पाउडर है तो मैं इसी से काम चला रही हूँ। इन सभी को मिक्स करके पका लेंगे। मिर्च की सब्ज़ी की बात करूँ तो बहुत टाइप से बनती है, बेसन वाली, नींबू वाली, टमाटर वाली, आलू मिर्च, ऐसे हज़ारों टाइप से बनती है। लेकिन मैं आपको यहाँ पर सिंपल सी बहुत कम सामान में ये हरी मिर्च की सब्ज़ी बनाना बता रही हूँ और फटाफट भी बन जाएगी। 10-15 मिनट में तो ये देखिए पूरी सब्ज़ी तैयार हो चुकी है। अब नीचे से गैस बंद कर देंगे। हम्म हम्म ये लीजिए मुंह में पानी आने वाली टेस्टी सी दही वाली हरी मिर्च की सब्ज़ी। हरे धनिए की पत्तियां हो तो आप ऊपर से इसमें डाल सकते हो। मुझे उम्मीद है जो मैंने आपको तरीका बताया है वो आपको अच्छे से समझ में आया होगा। फिर भी मन में कोई डाउट है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ लीजिएगा। एक छोटा सा काम मेरा फटाफट से कर दीजिएगा। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब।